नमस्कार, sunnice news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं उज्जवल मिश्रा और हमारा कार्यक्रम चुनावी चौपाल शुरू हो चुका है, जिसमें हम बताते हैं आपको कि दिन भर में इन चुनावी राज्यों में किसकी कहां पे रैलियां हैं, कहां पे किसका कार्यक्रम है और किसकी बैठकें होनी है। तो सबसे पहली खबर उत्तर प्रदेश के लखनऊ से Akhilesh yadav की सहयोगी दलों के साथ आज बैठक होने वाली है और ये बैठक एक बजे समाजवादी पार्टी के कार्यालय में होगी। Akhilesh yadav ने कल ही समाजवादी पार्टी के अंदर कई लोगों को वहां पे सदस्यता दिलवाई है और उसी के साथ स्वामी प्रसाद मौर्य के साथ कई सारे विधायक भी उस पार्टी में शामिल हुए हैं जो अलग-अलग दलों को छोड़ करके आए हैं। इन सभी दलों के नेताओं के साथ, दलों के साथ बैठक होगी और विधानसभा चुनाव को लेकर के उस पर चर्चा होगी। उसी के साथ आज कानून मंत्री Brajesh pathak भी बरेली के दौरे पर हैं और विधानसभा पदाधिकारियों के साथ बैठक करने वाले हैं। बारह बजे सर्किट हाउस पहुंचेंगे और उसी के साथ वहां के सभी विधानसभा पदाधिकारियों की बैठक लेंगे। उसी के साथ जो चुनाव है उसकी चर्चा होगी और किन में क्या कैसे पूरी रणनीति को अंजाम देना है ये Brajesh pathak आज बरेली में चर्चा करेंगे। आज ही दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी की एक कोर ग्रुप की बैठक होनी है। कल भी ये बैठक चलती रही, आज भी बैठक होगी जिसमें कई सारे विधायकों की टिकटों पर चर्चा हो रही है। उसी के साथ आज जब पैंतालीस से ज्यादा विधायकों की टिकट भी कट रही है, ये सूत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर है। और आज जो भारतीय जनता पार्टी के कई सारे शीर्ष नेतृत्व भी इससे जुड़ेगा और पूरी चर्चा, कभी भी टिकट के ऐलान हो सकता है, कभी भी प्रत्याशियों की सूची जारी हो सकती है और सभी दल अब इसकी तैयारी कर रहे हैं, खासतौर पर भारतीय जनता पार्टी और खुद डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सभी आज दिल्ली में मौजूद रहेंगे और वहां पे कोर ग्रुप की बैठक होगी और BJP कार्यालय में ही ये बैठक होगी और इसमें सभी पार्टी के जो भी वरिष्ठ नेता हैं इसमें शामिल होंगे। सभी प्रत्याशियों की जो टिकट होगी उसकी दावेदारी पर मुहर लगेगी आज। और आज ये पूरी, आ, सूत्रों के हवाले से खबर है कि पूरी जो मीटिंग है आज खत्म हो जानी है और आज टिकट का कंफर्मेशन हो जानी है। तो आज ये उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरें थी चुनाव को लेकर के। आगे की जो भी अपडेट होंगी उनको हम बताते रहेंगे, तब तक हमारे साथ जुड़े रहिए।